हे दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके बहुत ही इंटरेस्टेड टॉपिक हिमालय के बारे में, हिमालय की उत्पत्ति के बारे में और उसकी कुछ विशेषताओं के बारे में। क्योंकि हम जानते हैं कि हिमालय ज्योग्राफी विषय के अंतर्गत बहुत ही इंटरेस्टेड है। अगर हमको हिमालय के बारे में कुछ बातें पता नहीं हैं, वे बातें बहुत रोचक बातें हैं, तो वे हमारे बारे हम हमारे लिए जाननी बहुत ज़रूरी हो जाती हैं। क्योंकि हिमालय की उत्पत्ति एक रहस्य ही समझ लो, क्योंकि हिमालय के अंतर्गत क्या है, दु-, दुनिया की जो टॉप मोस्ट जो सबसे ऊंची जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं वह हिमालय पर्वत श्रृंखला में आती हैं। लेकिन आपको ये जानकर के हैरानी होने वाली है कि सबसे ऊंची श्रृंखलाएं होने के बावजूद यह जो हिमालय पर्वत श्रृंखला है यह सबसे लास्ट में यानी कि नवीनतम क्या है पर्वत श्रृंखला है। अर्थात यदि इसमें सबसे ऊंची ऊंची पर्वत श्रृंखलाएं हैं तो इसको नवीनतम नहीं बल्कि इसको सबसे पुरानी होनी चाहिए थी, लेकिन क्या है यह सबसे नई है। तो आज हम इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं कि क्यों हिमालय सभी सबसे नवीनतम है और इसकी जो पर्वत शिखरें हैं फिर भी वह सबसे ऊंची हैं, और इस तरह से उसकी उत्पत्ति के बारे में, ओरिजिन ऑफ हिमालयाज़ के बारे में हम आज चर्चा करने वाले हैं। तो जैसे कि हम जानते हैं कि हिमालय जो है पूर्व से पश्चिम दिशा में विस्तृत दुनिया की सबसे लंबी क्या है पर्वत श्रृंखला है, जो कि पूर्व से पश्चिम दिशा में जो विस्तृत है वह क्या है हिमालय क्या है आ, विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है। जबकि हम हमने जो पर्वतों से संबंधित वीडियो देखा था विश्व भूगोल में, उसमें हमने देखा था एंडीज़ पर्वत, रॉकी पर्वत, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज और यूराल, ये सारे के सारे जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं ये क्या हैं उत्तर से दक्षिण में क्या हैं विस्तृत हैं। जो एंडीज़ है दक्षिण अमेरिका में है वह उत्तर से दक्षिण में विस्तृत है, जबकि रॉकी है जो उत्तर उत, जो क्या है उत्तरी अमेरिका में है वह कहाँ है उत्तर से दक्षिण में है। उसी तरह से ग्रेट डिवाइडिंग रेंज हो गया जो कि ऑस्ट्रेलिया में है वह भी उत्तर से दक्षिण में विस्तृत है, और यूराल जो पर्वत श्रृंखला है आपके यूरोप और ए-, एशिया महाद्वीप के बीच में वह भी क्या है उत्तर से दक्षिण की ओर विस्तृत है। तो हिमालय के बारे में एक रोचक जानकारी यहाँ पर हमें पता चली है कि पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर जो विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है वह है हिमालय। हिमालय का जो विस्तार है वह है जम्मू कश्मीर के नंगा पर्वत से, जम्मू कश्मीर के नंगा पर्वत से लेकर अरुणाचल प्रदेश के नामचा बरवा तक। कहाँ तक? जम्मू कश्मीर के नंगा पर्वत से लेकर के अरुणाचल प्रदेश के नामचा बरवा पर्वत तक 2500 किलोमीटर क्या है, हिमालय की लंबाई है। 2500 किलोमीटर क्या है, हिमालय की लंबाई है। तो इस तरह से हिमालय की सबसे पश्चिमी चोटी कौन सी हो गई, वह हो गई नंगा पर्वत। और जबकि हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी हो गई, नामचा बरवा। नामचा बरवा है आपके अरुणाचल प्रदेश में और नंगा पर्वत है आपका जम्मू कश्मीर में। तो इस तरह से पश्चिम में हिमालय की चौड़ाई क्या होती है, ज़्यादा होती है। उसी तरह से पूरब में आते आते क्या होती है, हिमालय की जो चौड़ाई है वह कम होती जाती है। इसका कारण भी हम जानेंगे धीरे धीरे। और इसी तरह से हम जानने वाले हैं कि जैसे जैसे यह पूरब की ओर क्या होती है, इसकी जो चौड़ाई कम होती है, वैसे वैसे जो इसकी ऊंचाई है, जो ऊंचाई है वह क्या होती है, बढ़ती जाती है। इसी तरह से जब हम देखते हैं कि हिमालय में जब हम पश्चिम से पूर्व की ओर जाते हैं तो जो पर्वत शिखर हैं उनकी ऊंचाइयाँ बढ़ती जाती हैं। इसीलिए हमें पता होना चाहिए कि जो एवरेस्ट श्रृंखला है, हिमालय पर्वत श्रृंखला, एवरेस्ट चोटी जो है वह क्या है, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है। वह कहाँ पर है, आपके पूर्वी छोर पर नेपाल देश में स्थित है। तो इस तरह से हम जानते हैं कि जो एवरेस्ट पर्वत श्रृंखला है उसकी है जो ऊंचाई है वह है 8848 मीटर, कहीं कहीं पर 8850 मीटर देता दे रखा है। तो इस तरह से हम देखते हैं। तो हिमालय पर्वत श्रृंखला के अंतर्गत हम यहाँ पर देख पा रहे हैं जो हिमालय का आकार होता है वह लगभग चापाकार और धनुषाकार होता है। देखिए धनुष की आकृति का होता है। हिमालय का जो क्षेत्रफल है वह है आपका पाँच लाख वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, हिमालय के उत्तर में तिब्बत का पठार है, यहाँ पर उत्तर में तिब्बत का पठार स्थित है, जबकि जो ये क्या है, तिब्बत के पठार के उत्तर में क्या है, कुनलुन श्रेणी स्थित है। हिमालय अपने पूर्वी तथा पश्चिमी छोर पर क्या होता है, दक्षिणावर्त मुड़ा हुआ होता है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जो ये पश्चिमी छोर है और जो ये पूर्वी छोर है, यहाँ पर जो ये हिमालय है वह दक्षिणावर्त मिला हुआ होता है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि दक्षिण जो यहाँ पर पश्चिमी छोर है, यहाँ पर पाकिस्तान में सुलेमान पर्वत तथा अफगानिस्तान में हिंदू कुश पर्वत क्या है, हिमालय को कहते हैं। तो इसी तरह से पूर्वी छोर पर हिमालय के दक्षिणावर्ती मोड़ को पूर्वोत्तर भारत के अलग अलग राज्य, जो पूर्वोत्तर भारत है हमारा, वहाँ पर अलग अलग नामों से जाना जाता है अलग अलग राज्यों में। जो मिजोरम है वहाँ पर मिजो पहाड़ी, मणिपुर है मणिपुर पहाड़ी, नागालैंड है नागा पहाड़ी। हम यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम है। तो यहाँ पर ये पहाड़ियाँ आपको थोड़ा थोड़ा दिख रही हैं, तो इस तरह से इनका नाम है। यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में पटकोई बुम यहाँ पहाड़ी इसे कहते हैं। हिमांच हिमालय हिमालय की जो श्रृंखला कहाँ पर है, अरुणाचल प्रदेश में विस्तृत है, उसको बोलते हैं पटकोई गुम पटकोई बुम पहाड़ी। इसके बाद हम देखते हैं तो म्यांमार में इसे क्या कहते हैं, इसकी एक श्रृंखला कहाँ है, यहाँ पर म्यांमार की तरफ भी जा रखी है, तो इसे कहते हैं अराकान योमा पर्वत श्रेणी। हमने जब द्वीपों के बारे में अध्ययन किया था, द्वीपों वाले वीडियो में आपने सुना होगा, हमने अराकान योमा पर्वत श्रेणी के बारे में बात करा था, जो कि क्या करती है, आगे बढ़ती है दक्षिण की तरफ, और जो अंडमान निकोबार जो द्वीप समूह है वह इसी अराकान योमा पर्वत श्रेणी के क्या हैं, हिस्से हैं। जो हिमालय है एक नवीन वलित पर्वत है, जिसके बारे में हमने बात की कि हिमालय जो है सबसे नवीनतम क्या है, वलित पर्वत है। ठीक है, तो हिमालय का निर्माण जो है वह सेनोजोइक महाकल्प में हुआ था। तो इस तरह से हम देख पाते हैं। तो जो हिमालय की उत्पत्ति के बारे में जो सबसे अच्छी व्याख्या की है वह की है कोबर ने। कोबर ने अपनी भूसन्नति सिद्धांत के आधार पर हिमालय की उत्पत्ति की व्याख्या की है। कोबर ने बताया, कोबर सबसे पहले कोबर के बारे में जानते हैं, तो यह जर्मन के भूगर्भशास्त्री हैं। इन्होंने बताया कि आज जहाँ पर हिमालय है, यहाँ मैप पे आप देख पा रहे हैं, जहाँ पर ये हिमालय की अवस्थिति है वहाँ पर पहले क्या हुआ करता था, तैथिस सागर हुआ करता था। ठीक है, तो तैथिस जो भू भूसन्नति के दक्षिण में क्या था, गोंडवाना लैंड था, और जो उत्तर में था क्या, अंगारा लैंड। ये आपने पहले भी ये थ्योरी सुनी होगी। तो गोंडवाना लैंड था उसके दक्षिण में और उत्तर में था अंगारा लैंड। तो कोबर के अनुसार क्या होता था, जो ये दोनों भूखंड हैं इन पे नदियाँ बहती होंगी। ठीक है, यहाँ पर दोनों में क्या होती होंगी, नदियाँ बहती होंगी। अब इन नदियों से क्या होता होगा, इन नदियों से होता ये है कि इन नदियों से धीरे धीरे जो मलबा है वह कहाँ गया, उन्होंने जो तैथिस सागर है उसी की तरफ बहती हैं, ढलान उसी तरफ होता होगा। तो वो जो नदियाँ हैं वे अपने जो अपने साथ मलबा बहा करके ले गई और उस मलबे को धीरे धीरे उन्होंने वहाँ पर जमाना शुरू किया और बहुत लाखों करोड़ों वर्षों के बाद क्या हुआ, वहाँ पर एक क्या हुई, एक पर्वत श्रृंखला धीरे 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 उसने पर्वत श्रृंखला का रूप ले लिया और वहाँ पर इस तरह से हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ। तो यहाँ पर ये कोबर की व्याख्या है। कोबर के अनुसार हम देख पाते हैं क्योंकि जो गोंडवाना लैंड तथा अंगारा लैंड में जो जो नदियाँ हैं वे अपने साथ अवसादों को ले गई हैं और फिर उन्होंने मलबा जमा कर दिया है तैंतीस भू सन्नति पर, और इस तरह से जो अत्यधिक दबाव दबाव के कारण क्या हुआ, वहाँ पर चट्टानों का रूप ले लिया। अब आप बोलेंगे कि ये दबाव जो है वह कहाँ से आया, तो इस दबाव के बारे में मैं आपको बताता हूँ। आप यहाँ पर चित्र पर देख पा रहे हैं, जो हमारा भारत उपमहाद्वीप है उसके बारे में हम जानते हैं कि यह क्या था, पहले यूरोप महाद्वीप का हिस्सा था। अब तो आप सोचोगे कि हम कैसे अनुमान लगा सकते हैं कि यह यूरोप का हिस्सा था या यह किसी नहीं, सॉरी, यूरोप का नहीं, अफ्रीका महाद्वीप का हिस्सा था। ठीक है, तो अफ्रीका महाद्वीप का हिस्सा कैसे हो सकता है? तो लेकिन जब हम पूरे विश्व का मानचित्र जब हम देखते हैं तो हम कई जगहों पर पाते हैं कि जो आकृति अफ्रीका महाद्वीप के इस पूर्वी छोर की है वही क्या थी, हमारे जो भारत उपमहाद्वीप है उसके दक्षिणी छोर की है। इसलिए अनुमान लगाया जा सकता है कि जो ये क्या है, जो ये प्लेट्स होती हैं वे क्या करती हैं, धीरे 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 क्या होती हैं, आपकी उत्तर दिशा की उत्तर पूर्व की ओर ये खिसक रही हैं। तो पहले ये अफ्रीका का हिस्सा था, धीरे धीरे ये क्या हो गया, खिसकने लग गया तैथिस सागर की तरफ। तो इस तरह से अंगारा लैंड की तरफ खिसकने लग गया। इसका एक और एग्जाम्पल है कि जो गुजरात है, गुजरात के केवल पूरे एशिया महाद्वीप में जो गुजरात का कच्छ क्षेत्र है, जो गुजरात गुजरात का कच्छ क्षेत्र है, वहीं पर क्या पाए जाते हैं, बब्बर शेर पाए जाते हैं। जबकि यहाँ पर इस तरह के इस इसका कारण यह माना जा सकता है क्योंकि पूरी दुनिया में जो बब्बर शेर होते हैं वे सिर्फ और सिर्फ कहाँ पाए जाते हैं, अफ्रीका महाद्वीप में पाए जाते हैं। तो जब ये हिस्सा यहाँ से टूटा होगा तो वे बब्बर शेर क्या हो गए, गुजरात के इस हिस्से में आ गए। तो इससे भी यह अनुमान लगाया जाता है। तो आप यहाँ चित्र पे भी देख पा रहे हैं कि समय के साथ धीरे धीरे सेवेंटी वन मिलियन टाइम के बाद या पचपन इतने धीरे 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 ये खिसकता रहा और अपनी स्थिति पर वर्तमान में जहाँ पर है यहाँ पर आ गया। तो इस तरह से भी क्या हो गया था, आ, आ, धरातल के अंदर क्या हो रहा था, दबाव बढ़ रहा था और नदियों का मलबा भी उस जगह पर भर रहा था। यहाँ पर आप चित्र में देख पाएंगे कि किस तरह से यहाँ पर ये दबाव भी प्लेट्स के अंदर आ रहा है और ये प्लेट्स इधर खिसक रही हैं, दबाव बढ़ रहा है और यहाँ पर धीरे धीरे जो ये जो ये समुद्र है, तैथिस समुद्र है, उस वह क्या हो रहा है, समाप्त हो रहा है और यहाँ पर हिमालय पर्वत का निर्माण हो रहा है। तो इस तरह से जो हिमालय है, तिब्बत का पठार है, कुनलुन श्रेणी जो है, इन सब का निर्माण इसी प्रक्रिया के हिसाब से हुआ होगा, इसी प्रक्रिया से हुआ होगा, यह कहा है कोबर ने। ठीक है, इसके बाद एक और थ्योरी है जिसमें हैरी हेस ने अपना सिद्धांत दिया है। हैरी हेस ने अपने सिद्धांत में क्या कहा है कि पृथ्वी की सतह से 200 किलोमीटर की गहराई में जाने पर पूरी पृथ्वी पर क्या होता है, दृढ़ भूखंड पाए जाते हैं। ये दृढ़ जो भूखंड होते हैं उनको उन्होंने प्लेट्स का नाम दिया। वे प्लेट्स उन्होंने बताया कौन-कौन सी हैं।
वे प्लेट्स हैं आपकी भारतीय plate, Eurasian plate, African plate, उत्तरी अमेरिकन प्लेट, दक्षिणी अमेरिकन प्लेट, प्रशांत महासागरीय प्लेट और अंटार्कटिक प्लेट। तो ये लगभग हमारे उप महा जो हमारे महाद्वीप हैं, महा महाद्वीप की जो प्लेट जो महाद्वीप हैं, महाद्वीप के नीचे 200 किलोमीटर नीचे क्या है, इस तरह की ये प्लेट्स हैं, उनके आधार उनके नामों के आधार पर ही इन प्लेट्स का नाम पड़ा है। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं इंडियन प्लेट्स और यूरेशियन प्लेट प्लेट में किस तरह से आ, ये दूसरी तरफ खिसक रही हैं ये प्लेट्स, और यहाँ पर धीरे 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 करके हिमालय का निर्माण हुआ है। तो हिमालय क्या है, एक नवीनतम क्या है, वलित पर्वत श्रृंखला है, जिसका निर्माण क्या हुआ है, सभी जो पर्वत हैं उनके अंत में हुआ है। तो यहाँ पर हम और देख पाते हैं कि जो ये प्लेटें हैं ये गतिशील होती हैं, ये हमने आपको बताया है। इसी गतिशीलता के कारण क्या हुआ, जो तैतीस सागर में अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड के बीच क्या बना, प्रेशर बना। जब यहाँ पर प्रेशर बना और ये नदियाँ का बहाव भी हो ही रहा था, तो यहाँ पर क्या हुआ, मलबा जमना शुरू हो गया। इस तरह से ये प्लेट्स भी इधर की तरफ खिसक रही थी, जो ये अंगारा लैंड की प्लेट है ये भी खिसक रही थी। तो इस प्लेट के खिसकने के कारण यहाँ पर आप धीरे धीरे देख पा रहे हैं, पहले एक इसने थोड़ा सा मलबा जमा किया, समय के साथ साथ यहाँ पर प्रेशर भी बनता गया। प्रेशर के अकॉर्डिंग धीरे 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 करके यहाँ पर इस तरह से पर्वतों का निर्माण हुआ और धीरे धीरे यह एक उच्चतम पर्वत श्रेणी वाला पर्वत भी बन गया। तो यहाँ पर हम बहुत ही अच्छे से समझ गए होंगे कि किस तरह से हिमालय का निर्माण हुआ और यहाँ पर यूरेशियन प्लेट से किस तरह से टकराए और मलबे मलबे से, जो नदी के मलबे से किस तरह से हिमालय का निर्माण हुआ। तो उम्मीद है कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। इसके अन्य पार्ट, जो दो पार्ट आएंगे, इसमें हिमालय के जो वर्गीकरण है उसके बारे में बात होगी, हिमालय में जो ऊंची जो श्रृंखलाएं हैं उनके बारे में बात होगी, और इसी तरह से हिमालय का अन्य तरीके से भी वर्गीकरण किया जाएगा। तो आप जो इसके बाद जो पार्ट हिमालय के बारे में आने वाले हैं उनको भी ज़रूर देखें। तो इस तरह से बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।